अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सबके साथ Angoor ki Juice यानी Grapes Juice की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। विदाउट जूसर से मैं इसे ग्राइंडर पर बनाऊँगी और बहुत ही मज़ेदार का हमारा अंगूर का जूस बनकर तैयार होता है। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं Grapes Juice की रेसिपी। अंगूर का जूस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चमन अंगूर यानी ग्रीन ग्रेप्स। इसमें बीज नहीं होती है और ये खाने में मीठा भी होता है। तो इसे मैं पहले क्या करूँगी, पानी से साफ़ कर लूँगी। मार्केट में आपको काला अंगूर, लाल अंगूर मिल जाएगा, लेकिन आज मैं यहाँ पर चमन अंगूर से जूस बनाने वाली हूँ। इस सीज़न में आपको चमन अंगूर बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएगा, बहुत ही आसानी से अवेलेबल होता है। तो इस तरह से मैंने लिया है 700 ग्राम के करीब चमन अंगूर और इसे मैं पहले पानी से साफ़ करूँगी, उसके बाद हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। तो बहुत ही Simple सा रेसिपी है। अंगूर ऐसी फ्रूट्स होती है जिसे हमें ना तो छिलना होता है ना तो काटना होता है, खासकर इस तरह से चमन अंगूर, इसमें बीज भी नहीं होती है। तो सबसे पहले मैं इसे पानी से साफ़ कर लूँगी। तो देखिए मैंने पानी से इसे साफ़ कर लिया है। अब मैं इसे ब्लेंडर जार पर डाल लेती हूँ। अगर आपके पास जूसर है तो आप इसे जूसर पर भी डालकर जूस निकाल सकते हैं, लेकिन जिसके पास जूसर नहीं होता है तो इस तरह से आप ब्लेंडर जार पर डालकर भी इसका जूस निकाल सकते हैं। तो चलिए मैं इसे हाई स्पीड में तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से पीस लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अंगूर को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे छान लेना है। एक बाउल पर मैं छन्नी रख लेती हूँ और जूस को इस तरह से डालूँगी और स्पून से हमें अच्छी तरह से इस तरह से दबा दबा कर सारा जूस अलग कर लेना है और जो भी छिलका रहेगा वो छलनी पर रह जाएगा। तो सभी जूस को हम इसी तरह से पहले छलनी पर छान लेंगे। छलनी पर छानने के बाद ये तो जूस तो हमारा बाउल पर आ जाता है, बाकी का जो छलनी पर बचेगा उसे फेंकिएगा नहीं, अंगूर का छिलका होता है। बहुत ही हेल्पफुल ब्यूटी टिप्स मैं यहाँ पर आप लोगों को बताने वाली हूँ। इसे आप एक कटोरी पर निकाल लें और एक चम्मच के करीब शहद ऐड करें, मिक्स कर लें अच्छी तरह से और 10 मिनट के लिए आप चेहरे पर लगा कर रखें। उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से चेहरे को साफ़ कर लें। देखिए आपका फेस किस तरह से ग्लो करने लगेगा। ये तो हो गया आपका बहुत ही हेल्पफुल ब्यूटी टिप्स, आप ज़रूर आजमा कर देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब जो है बाउल पर मैंने जूस सारा निकाल लिया है। अब मैं यहाँ पर तीन से चार के करीब आइस क्यूब्स डाल लेती हूँ। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब नींबू का रस डाल लेती हूँ, यानी एक नींबू का रस मैंने यहाँ पर डाल लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक चम्मच के करीब जलजीरा पाउडर। इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे कहना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हमें यहाँ पर नमक नहीं डालना है, जलजीरा पाउडर में हल्का सा नमक रहता है। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर दो छोटी चम्मच के करीब चीनी डाल लेती हूँ। आप चाहें तो डालें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि अंगूर बहुत ही मीठी होती है। मैंने यहाँ पर नींबू डाला है तो उसके लिए थोड़ा सा मैंने चीनी ऐड कर लिया है, वो इसलिए थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा, खट्टा मीठा टेस्ट आएगा, जो कि पीने में बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा अंगूर का जूस यानी Grapes Juice बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे आप फ्रीज़ में रख के थोड़ा सा ठंडा करने के बाद भी सर्व कर सकते हैं या फिर आप इस तरह से आइस क्यूब्स के साथ इसे सर्व कर सकते हैं।
बहुत ही मज़ेदार का जूस बनकर तैयार होता है। आप इसे ज़रूर बनाकर देखिए, अंगूर बहुत ही फ़ायदा भी है हेल्थ के लिए। तो इस रेसिपी को एंड तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और इस जूस की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। एक गिलास आप पीते ही बिल्कुल रिफ्रेश महसूस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आज की जूस की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।